AIMIM नेता पुरो मुख्या असलम मुख्या हत्याकांड में फिर एक बार नया मोड ले लिया है जिसका खुलासा गोपाल गेंच की पुलिस ने किया है दरसल साथ नामजद अव्युक्तु के इलावा दो अन्य लोगों की भी आज गिरफ्तारिया हुई है जिसका खुलासा गोपाल गेंच के स्पी सौरपरभात ने खुद किया है आपको दादे कि आज के ही दिन यानी 12 फरवरी को पुरो मुखिया की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी जिसके बाद पूरे लोग इस इंतजार में थे कि उस मामले में खुलासा होगा लेकिन आज जो खुलासा हुआ है वो चौकाने वाला है लेकिन इस बीच लोग इस इंतजार में है कि इस पूरे कांड में पूरी तरह से खुलासा हो लेकिन अब तक पुलिस ने पूरी तरह से इस कांड में खुलासा नहीं कर पाया है जो नामजग साथ अव्यूक थे उसमें चार लोगों को पहले ही पुलिस ने गिरफ़तार कर नयाएक खिरासत में भेज दिया है आज फिर दो अलग जो वीना नामजट थे जिनका नाम उस में दर्ज नहीं था इफायर में दर्ज नहीं था उनकी गिरफतारी हुई है और उन्हें ने अगिरास्त में भेजा गया है लेकिन क्या कुछ जो है पूरा मामला है वो हम बताते हैं पहले जानी है कि देखें पूरे बेटे के द्वारा उनके परिवारों के द्वारा सात लोग को नामजट अभिज बनाया गया था जिसमें तीन लोग को पूरी तरह से नहीं खुल पाया था कि हत्या का कारण क्या था हत्या क्यूं हुआ इस बात पर अभी भी असंका बना हुआ लेकिन आज जो गिरफतारी हुई है उसमें दो अन्य लोग की गिरफतारी हुई है पुलिस ने जो बताया है वो आपको बताते हैं कि पूर्व मुख्या अब्दुस्सलाम और फसला मुख्या के हत्या कांड में जो लाइनर और हत्यार सप्लाइर की गिरफतारी पुलिस ने बताया है पुलिस ने ये भी बताया है कि जो लाइनर के रूप में काम कर रहे थे वो दीपक उपाध्या थे जो मीर गैज थाना छेत्र के रहने वाले थे उन पर कई मामले भी दर्ज है वो लाइन पुलिस को एक देशी पिस्टल और जो है एक कारवाइन जिन्दा कार्थूस 23 मिला है सेमी आटोमेटिक एक राइफल और दो मोबाइल फोन भी पुलिस ने जर्थ किया है इस पूरे कांड का खुलासा करते हुए पुलिस ने यह बताया है कि यह दोनों लोग उसमें सामिल थे पुर्य मुख्या अगुल सलाम हत्या कांड में पुलिस पर बड़ी हंदी हाथ यह इसको पुलिस ने ग्रफतार किया है और साथी सब्सक्तने हायए पादियार फ़सazar प्राइण treasure प्स्राइब किया है आर उताना निलगन कर रहने है तौफिक मिया नगर थाना कर रहने वाला है और यह उसको पूलिश कर्वाइन गिरतार से पास के रामत किया है और तीज जिंदा कर दूशे बरामत किया गया है इन दोनों सब्सक्राइब किया है और इसके पास से भी हम लोग ने हथियार बरामत किया है अपुल में बड़ा प्राइब की घट्राओं में शामीज रहे हैं हाला कि पुलिस ने गुप्त सुचना और टेक्निकल डिसोर्स के अधार पर इनने गिरफतार किया है और इनके पास से जो बरामत हुआ है वो हमने आपको पताई दिया है अब देखना होगा कि अगली इस पूरे हत्या कारण की अगली कड़ी का खुलासा कब होता है लोग इस चैनल यूटूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें फेस्बूक पर देख रहे हैं तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें धन्य बाद